Hi friends, welcome back to my YouTube channel Manisha ki Rasoi में आप सबका स्वागत है। आज मैं आपके लिए मुंबई के फेमस स्ट्रीट फूड वडा पाव की रेसिपी लाई हूँ। इसे हम चटनी और मिर्ची के साथ बनाएंगे। आप भी इसे बनाइए और इस बंद में अपने फैमिली के साथ एंजॉय कीजिए। इसलिए वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ कर लीजिए और साथ ही बेल आइकन पर क्लिक कीजिए ताकि मेरी हर आने वाली नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो चलिए बनाते हैं मुंबई का फेमस वडा पाव। ये देखिए, वड़ा बनाने के लिए यहाँ पर मैंने 200 ग्राम बेसन लिया है। सबसे पहले हम वड़े फ्राई करने के लिए बेसन का घोल तैयार कर लेते हैं। इसमें हम डालेंगे स्वादानुसार नमक और यहाँ पर मैंने आधा छोटा चम्मच खाने वाला सोडा लिया है। सोडा हमें ज़्यादा नहीं डालना है। अब हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। ये देखिए, अब हम इसमें थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर इसका एक घोल तैयार कर लेंगे। ये घोल हमें ज़्यादा पतला भी नहीं बनाना है और ज़्यादा गाढ़ा भी नहीं बनाना है। ये देखिए, इस कंसिस्टेंसी में हमें इसका घोल बनाकर तैयार कर लेना है। ये देखिए, हमने ये बेसन का घोल बना लिया है। अब हम इसे साइड में रख देते हैं। ये देखिए, यहाँ पर मैंने छः उबले हुए आलू लिए हैं। इन्हें मैंने अच्छे से छील लिया है। अब हम इन आलूओं को एक स्मैशर की मदद से स्मैश कर लेंगे। अगर आप चाहे तो हाथों से भी इसे मसल सकते हैं, पर ध्यान रखें कि इसमें गुठलियाँ ना रह पावें, इसलिए हम इसे स्मैशर की मदद से अच्छे से स्मैश कर लेते हैं। ये देखिए, आलूओं को हमने स्मैश कर लिया है। ये देखिए, इसमें डालने के लिए मैंने कुछ मसाला लिया है। यहाँ पर मैंने 10-15 लहसुन की कलियाँ ली है, एक से डेढ़ इंच अदरक का टुकड़ा लिया है, 4-5 हरी मिर्ची ली है। ये आप अपने पसंद से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। इसे हमें मिक्सर में अच्छे से दरदरा पीस लेना है। ये देखिए, ये हमने मिक्सर में अच्छे से दरदरा पीस लिया है। इसको हमें फाइन पेस्ट नहीं करना है, सिर्फ दरदरा पीस लेना है। तो चलिए अब हम अपना मसाला बनाते हैं। ये देखिए, मैंने गैस पर कढ़ाई रख दी है। इसमें मैंने दो बड़े चम्मच ऑयल डाला है। गैस की फ्लेम हमें मीडियम रखनी है। ऑयल अच्छे से गर्म हो जाने के बाद हम इसमें डालेंगे एक चम्मच राई। राई को हम अच्छे से तड़कने देंगे। उसके बाद हम इसमें डालेंगे एक चम्मच जीरा। उसके बाद हम इसमें डालेंगे पिसा हुआ मसाला। मसाला डालकर हम इसे चम्मच से अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। हम इसे दो से तीन मिनट के लिए गोल्डन ब्राउन होने तक भून लेंगे। ये देखिए, उसके पहले हम इसमें चार पांच कड़ी पत्ते डालेंगे। अगर आपके पास नहीं है तो आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। ये देखिए, दो से तीन मिनट बाद हमारा जो मसाला है अच्छे से गोल्डन ब्राउन हो चुका है। अब हम इसमें डालेंगे स्वादानुसार नमक और आधा चम्मच हल्दी पाउडर। इसमें और कोई ज़्यादा मसाले डालने की ज़रूरत नहीं है। अब हम इन्हें एक मिनट के लिए अच्छे से भून लेंगे ताकि हल्दी का कच्चापन निकल जाए।
उसके बाद हम इसमें उबले हुए आलू जो हमने स्मैश करके रखे हैं, उसे इसमें मिला लेते हैं। ये देखिए, हमने सारे आलू को इसमें डाल लिया है। अब हम इसे चम्मच की मदद से अच्छे से मिक्स कर लेंगे, ताकि ये जो मसाला है आलूओं में अच्छे से मिक्स हो जाए। ये देखिए, हमने मसाले को अच्छे से मिक्स कर लिया है। गैस को हम अब बंद कर देते हैं। अब हम आखिरी में इसमें डालेंगे बारीक कटा हुआ ताज़ा हरा धनिया। अब हम एक बार फिर से इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये देखिए, हमारी आलू की सब्ज़ी बनकर तैयार है। अब हम इसे एक बर्तन में निकाल लेते हैं। ये देखिए, मैंने उसी थाली में इसे निकाल लिया है। अब हम इसे थोड़ी देर ठंडा होने के लिए छोड़ देते हैं। तब तक हम अपनी चटनी बना लेते हैं। ये देखिए, चटनी बनाने के लिए एक दूसरी कढ़ाई में मैंने थोड़ा सा तेल डाला है। अब हम उसमें डालेंगे थोड़े से मूंगफली के दाने। मूंगफली के दानों को हम अच्छे से भून लेते हैं। ये देखिए, दो मिनट बाद इसे भी हम निकाल लेंगे। इसके बाद हम इसमें डालेंगे लहसुन। ये मैंने यहाँ पर पाँच छः लहसुन की कलियाँ डाली हैं। इसे भी हम एक मिनट के लिए अच्छे से भून कर निकाल लेंगे। हम ये नारियल की चटनी बना रहे हैं, इसलिए अब हम इसमें डाल देते हैं सूखा कद्दूकस किया हुआ नारियल। इसे भी हम अच्छे से भून कर निकाल लेंगे। ये देखिए, इसे भी हमने अच्छे से भून लिया है। अब हम इसे भी उसी थाली में निकाल लेंगे। ये देखिए, हमने सारे चीज़ों को अच्छे से भून लिया है। अब हम इसमें बाकी के मसाले डालेंगे। हम इसमें डालेंगे स्वाद अनुसार नमक और एक चम्मच लाल मिर्च का पाउडर। अब हम इसे मिक्सर में पीस के इसकी चटनी बना लेते हैं। ये देखिए, हमने इसकी चटनी बनाकर तैयार कर ली है। ये देखिए, हमारा आलू मसाला भी अब ठंडा हो चुका है। अब हम इसके छोटे-छोटे बॉल्स बनाएंगे। ये देखिए, इस तरीके से हम थोड़ा सा मिश्रण हाथों में लेंगे और इसको हाथों की मदद से गोल करते हुए इसका एक बॉल बनाएंगे। अगर आपको गोल वड़ा बनाना है तो आप इसी तरीके से गोल भी बना सकते हैं, पर मैं यहाँ पर इसे थोड़ा सा चपटा बनाऊंगी, इसलिए दोनों हाथों की मदद से हम इसे थोड़ा सा चपटा कर लेंगे। ये देखिए, इस तरीके से हम एक आलू की टिक्की बना लेते हैं। उसी तरीके से एक और मैं आपको बनाकर दिखा देती हूँ। ये देखिए, उसी तरीके से हम थोड़ा सा मिश्रण लेंगे और दोनों हाथों की मदद से इसे अच्छे से दबाकर इसकी एक टिक्की बनाकर तैयार कर लेंगे। ये देखिए, ये आप देख सकते हैं, इसी तरीके से मैंने आठ टिक्की बनाकर तैयार कर ली है। तो चलिए अब हम इन्हें फ्राई करने की प्रोसेस में चलते हैं। ये देखिए, यहाँ पर हमने बेसन का घोल भी ले लिया है। अब हम क्या करेंगे, एक टिक्की उठाएंगे और इसको ऐसे बेसन की घोल में चारों साइड से अच्छे से कोट कर लेंगे। ये देखिए, इस तरीके से कोट करके हमें इसे गरम तेल में छोड़ते जाना है। तो चलिए अब हम इन्हें फ्राई करते हैं। ये देखिए, तेल को मैंने पहले से ही गर्म होने के लिए रख दिया है। गैस की फ्लेम हमें मीडियम रखनी है और जब हमारा तेल अच्छे से गर्म हो जाएगा, हम एक एक करके इसमें वड़ा छोड़ते जाएंगे। एक बार में जितने वड़ा आसानी से कढ़ाई में आ जाए इतने ही हमें इसमें डालने हैं। ये देखिए, मैंने इसमें चार वड़ा छोड़ दिए हैं। अब हम इन्हें एक से दो मिनट बाद पलटी कर देंगे। ये देखिए, अब हम इन्हें एक एक करके पलटी कर लेते हैं। हमें इन्हें दोनों साइड से पलटी करते हुए पका लेना है। ये देखिए, हम इसे दोनों साइड से हल्का सा गोल्डन कलर आने तक पका लेंगे तो ये अच्छे से कुरकुरे हो जाएंगे। ये देखिए, आप देख सकते हैं, दोनों साइड से पलटी करते हुए हम इसे पकाएंगे। ये देखिए, हमारा जो वड़े हैं वो अच्छे से कुरकुरे हो गए हैं। अब हम इन्हें एक झारे की मदद से निकाल लेते हैं। इसी तरीके से हम बाकी के वड़े भी इसमें फ्राई कर लेंगे। ये देखिए, इन्हें भी हम दोनों साइड से अच्छे से पलटी करते हुए फ्राई कर लेंगे। ये देखिए, ये भी हमारे वड़े फ्राई होके अच्छे से तैयार हैं। अब हम इन्हें भी एक झारे की मदद से निकाल लेते हैं। अब हम वड़े के साथ खाने के लिए मिर्ची तल लेते हैं। ये देखिए, यहाँ पर मैंने पाँच छः मिर्ची ली है। इनको मैंने चाकू की मदद से बीच से कट लगा लिया है। कट लगाने से ये तेल में फूटेंगी नहीं। अब हम इन मिर्चियों को तेल में डाल देते हैं। गैस की फ्लेम हम एकदम लो कर देंगे। इन्हें भी हम अच्छे तरीके से पलटी करते हुए पका लेंगे। ये देखिए, मिर्ची भी हमारी तलकर तैयार हो गई है। अब हम इसे एक प्लेट में निकाल लेते हैं। ये देखिए, अब हम मिर्चियों में ऊपर से नमक डालेंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। ये देखिए, हमारे वड़ा के साथ खाने वाली मिर्ची भी बनकर तैयार है। अब हम इन्हें एक प्लेट में सर्व कर लेते हैं। ये देखिए, हमने पाव के साथ वड़े भी रख दिए हैं, हमने चटनी भी रख दी है और साथ में मिर्ची भी रख दी है। अब हम पाव को बीच से फाड़ लेंगे और इसके बीच में हम लाल चटनी रखेंगे। अगर आप चाहे तो नारियल की चटनी भी इसमें लगा सकते हैं। उसके बाद हम एक वड़ा इसके बीच में रखेंगे और इसे मिर्ची के साथ एंजॉय करेंगे। ये देखिए, इस तरीके से मुंबई का फेमस स्ट्रीट फूड वडा पाव हमने घर पर ही बड़ी आसानी से बनाकर तैयार कर लिया है। आप भी इसे ज़रूर ट्राई कीजिए और फैमिली के साथ एंजॉय कीजिए। अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए और साथ ही बेल आइकन पर क्लिक कीजिए ताकि मेरे हर आने वाली नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। Thank you.